Hello students, I am Rekha Khola. Today we will discuss about the land, soil, water, natural vegetation and wildlife resources. आज हम एट्थ क्लास का सेकंड चैप्टर करने जा रहे हैं, जिसमें पढ़ेंगे कि भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव संसाधन। इससे पहले हमने फर्स्ट चैप्टर कर लिया है, वो आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, so let's get start. In a small village in Tanzania, Africa, Mamba gets up very early in the morning to fetch water. She has to walk a long way and returns after a few hours. She then helps her mothers in the house and joins her brothers in take, taking care of their goats. All her family owns is a piece of rocky land around their small huts. Mamba's father can barely grow some maize and beans on it after toiling hard. This is not enough to feed their family for the whole day. यानी कि यहाँ पे क्या बताया है कि तंजानिया अफ्रीका का एक छोटा सा गांव होता है, उसमें माम्बा पानी लेने के लिए शीघ्र उठती है। ठीक है, पानी लाने के लिए वो बहुत, उसको बहुत दूर जाना पड़ता है और कुछ घंटों के बाद वो लौटती है। इसके उपरांत वह क्या करती है, घर के सारे कामों में अपनी माँ का हाथ बटाती है और अपने भाइयों की बकरियों को की देखभाल में मदद करती है। उसके पूरे परिवार के पास उसकी छोटी झोपड़ी के चारों ओर एक चट्टानी भूमि का एक भाग है। माम्बा के पिता कठिन परिश्रम करते हैं। ठीक है, करने के बाद में कुछ मक्का और सेमी उगा सकते हैं, फिर भी उनके परिवार के साल भर के खाने के लिए पर्याप्त नहीं है। Peter lives in the heart of sheep rearing regions in New Zealand, where his family runs a wool processing factories. Ev- uh, every day when he returns from the schools, Peter watches his uncle taking care of their sheep. Their sheep's yard is situated on a wide grassy plains with hills in the far distance. It is managed in a scientific way using the latest technology. Peter's families also grow vegetables through organic farming. यानी कि पीटर जो है न्यूजीलैंड के भेड़ पालन प्रदेश के मध्य भाग में रहता है और जहां उसका परिवार जो है ऊन प्रक्रमण करने का कारखाना चलाता है। ठीक है, वह जब डेली स्कूल से लौटता है तो पीटर क्या करता है कि अपने अंकल को अपनी भेड़ों की देखभाल करते हुए देखता है और उनके भेड़ों का जो बाड़ा होता है कुछ दूरी पर पहाड़ियों से लगा हुआ एक काफ़ी दूर में से घास के मैदान पर स्थित है, विस्तृत घास के मैदान पर स्थित है। ठीक है, यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं, एक साइंटिफिक वे का यूज़ करते हैं कि नवीनतम प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए एक वैज्ञानिक विधि का, एक नवीनतम प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके एक वैज्ञानिक विधि का से इसका प्रबंध किया जाता है। पीटर का जो परिवार है वो क्या करता है, जैविक कृषि द्वारा सब्जियां भी उगाता है। ठीक है, आगे देखिए इसमें Mambas and Peters stay in two different parts of the world and leads very different lives. Uh, this difference is because of the differences in the equality in the quality of land, soil, water, natural vegetation, animals, and the usage of technology. The availability of such resources is the main reasons places differ from each other.
यानी कि माम्बा और पीटर विश्व के दो बड़े, दो विभिन्न स्थानों पर रहते हैं वो, ठीक है, और उनके जीवन व्यतीत करने में बहुत ही अंतर है। ये विभिन्नता जो है भूमि की गुणवत्ता के कारण, मृदा के कारण, जल और प्राकृतिक वनस्पति, प्राणी और प्रौद्योगिकी के उपयोग की भिन्नता के कारण में दिखाई देती है। अब क्या कह रहे हैं कि इन स्थानों का एक दूसरे से भिन्न होना, होने का मतलब क्या होती है, अलग होने का मतलब क्या होता है कि इस प्रकार के संसाधनों की उपलब्धता है, ठीक है। अब हम आगे पढ़ेंगे लैंड के बारे में। Land is among the most important natural resources. It covers only about thirty percent of the total area of the earth surface and all parts of this small percentage are not habitable. यानी कि जो भूमि है सभी महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों में भूमि भी शामिल है, ठीक है। भूपृष्ठ के कुछ कुल क्षेत्रफल का लगभग तीस प्रतिशत भाग भूमि है और यहाँ थोड़े से प्रतिशत के सभी यहाँ पर जो यही नहीं कि यहाँ पर थोड़े से प्रतिशत के सभी भाग यहाँ पर आवास योग्य हैं, थोड़े से प्रतिशत में, ठीक है, सभी लोग यहाँ पर रहते हैं, ठीक है। The uneven distribution of population in different parts of the world is mainly due to varied characteristics of lands and climates. The rugged topography, steep slopes of the mountain, low lying areas susceptible to water. यानी कि अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन के कारण, यानी कि भूमि और जलवायु के भिन्न भिन्न लक्षणों के कारण भी क्या होता है कि विश्व के विभिन्न भागों में जनसंख्या का जो वितरण है वो असमान पाया जाता है। कहीं पर उबड़ खाबड़ जमीन मिलेगी, कहीं स्थलाकृति मिलेगी, कहीं पर्वतों के ढाल मिलेंगे, तीव्र ढाल मिलेंगे, ठीक है। ये निम्न जलाक्रांति संभावित निम्न क्षेत्र मिलेंगे, मरुस्थल क्षेत्र मिलेंगे, सघन वन क्षेत्र मिलेंगे, ठीक है। और क्या बताया गया है इसमें कि densely populated area of the world, plains and rivers valleys offer suitable land for agriculture. यहाँ पर देखिए उर्वर मैदानों और नदी घाटियों में कृषि के लिए जो उपयुक्त भूमि उप-, उपलब्ध है, ये स्थान विश्व के सबसे घने बसे हुए क्षेत्र हैं। यहाँ पर डेंसली पॉपुलेशन है, यानी कि ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। लैंड यूज, भूमि उपयोग। Land is used for different purpose for such an agriculture, forestry, mining, building houses, roads and setting up of industry. This is commonly termed as land use. यानी कि भूमि का जो उपयोग है विभिन्न कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे कृषि के लिए। और can you listed out the different ways in which Mamba's and Peter's family use their land, यानी कृषि के लिए, खनन के लिए, ठीक है, और किसके लिए, सड़कों के लिए, उद्योगों की स्थापना करने के लिए इसमें भूमि का उपयोग किया जाता है, ठीक है। आगे देखिए इसमें use of land in determined by physical factors such as topography, soil, climates, minerals and availability of water. Human factors such as population and technology are also important determinants of land use patterns. यानी कि भूमि का उपयोग भौतिक कारकों द्वारा निर्धारित होता है और जैसे स्थलाकृति, मृदा, जलवायु, खनिज और जल की उपलब्धता, मानवीय कारक जैसे जनसंख्या है, प्रौद्योगिकी है, ठीक है, कभी भूमि उपयोग प्रतिरूप के महत्वपूर्ण जो निर्धारक determinants of land use patterns यानी कि महत्वपूर्ण निर्धारक हैं ये, ठीक है।
आगे देखिए, land can also be divided on the basis of private land and community land. Private land is owned by individual area, community land is owned by the community for common use like collections of folders और fruits, nuts और medicinal herbs. These community lands are also called common property resources. यहाँ पे क्या बताया कि स्वामित्व के आधार पर भूमि को निजी भूमि और सामुदायिक भूमि में बांटा जा सकता है। जो निज प्राइवेट लैंड है यानी कि निजी भूमि है, प्राइवेट लैंड को निजी भूमि बोलते हैं। निजी भूमि जो व्यक्तियों के स्वामित्व में होती है, जबकि सामुदायिक भूमि समुदाय के स्वामित्व में होती है और इसका उपयोग समुदाय से संबंधित व्यक्तियों के लिए किया जाता है। ठीक है, जैसे चारा उगाने के लिए, फलों के लिए, औषधियों और जड़ी बूटियों को इकट्ठा करना, ये सामुदायिक भूमि को हम लोग क्या बोल सकते हैं, कम्युनिटी लैंड्स भी बोलते हैं, यानी कि कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज यानी कि साझा संपत्ति संसाधन भी बोलते हैं। ठीक है, आगे देखिए, people and their demands are ever growing but but the availability of land is limited. The quality of land also differ from place to place. People started encroaching the common lands to build up commercial areas, housing complexes in the urban areas and to expand the agriculture land in the rural areas. Today the vast change in the land use pattern also reflect the cultural changes in our society. Land degradations, landslides, soil erosions, desertifications are the major threats to the environment because of the expansion of agriculture and construction activities. यानी कि यहाँ पे क्या बताया कि जनसंख्या और उसकी मांग मांग हमेशा बढ़ती रहती है और भूमि की उपलब्धता सीमित है। ठीक है, जनसंख्या बढ़ेगी तो उसकी मांग हमेशा बढ़ेगी। ठीक है, और भूमि कम है कम है तो स्थान के अनुसार क्या है कि भूमि की गुणवत्ता में अंतर होता है। जो लोगों ने क्या किया कि सामुदायिक भूमि पर यानी कि कम्युनिटी लैंड पर व्यापारिक क्षेत्र बनाने, नगरीय क्षेत्रों में घर बनाने और ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि योग्य भूमि का विस्तार करने के लिए अनाधिकृत हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। ठीक है, अब आगे देखिए आप, तो इसमें क्या हुआ कि आज भूमि उपयोग प्रतिरूप में क्या हुआ, बहुत परिवर्तन आया। हमारे समाज में सामाजिक परिवर्तनों को देखा जाए तो हमारे समाज में सामाजिक परिवर्तनों दर्शा परिवर्तन दर्शाते हैं कि वर्तमान में कृषि और निर्माण जो है संबंध जो गतिविधियां हैं उनके प्रसार के कारण जो निम्नीकरण हुआ है, डिग्रेडेशन जिसको बोलते हैं, निम्नीकरण हुआ है, landslide, soil erosion, desertification desertification are the major threat threats to the environment because of the expansion of agriculture and construction activities. यानी कि वर्तमान में जो कृषि और निर्माण संबंधी जो गतिविधियों के प्रसार के कारण क्या हुआ कि निम्नीकरण आया, भूस्खलन हुआ, मृदा अपरदन हुआ, मरुस्थलीकरण हुआ, पर्यावरण के लिए प्रमुख खतरा है। आगे देखिए हम पढ़ेंगे इसमें कंजर्वेशन ऑफ land resources, भूमि संसाधन का संरक्षण। यानी कि भूमि संसाधन संरक्षण क्या है कि बढ़ती जनसंख्या में देखिए जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी तो मांग भी बढ़ेगी, तो आगे इसके बारे में हम पढ़ेंगे किस तरह से इसको संरक्षण किया जाए। तो growing population and their ever growing demands has led to a large scale destruction of forest cover and arable lands and has created a fear of losing this natural resources. Therefore, the present rate of degradations of land resources must be checked. Afforestation, land reclamations, regulated use of chemical pesticides and fertilizers and check on overgrazing are some of the common methods used to conserve land. यानी कि इससे क्या हुआ, जनसंख्या बढ़ी तो मांग बढ़ी, मांग बढ़ने के कारण वन भूमि और कृषि भूमि, कृषि योग्य जो भूमि है बड़े पैमाने पर उसका विनाश होना शुरू हो गया, क्योंकि रहने के लिए जगह भी चाहिए उनको, ठीक है। इससे इस प्राकृतिक संसाधन के समाप्त होने का डर पैदा हो गया और विनाश की वर्तमान दर को अवश्य ही रोकना चाहिए, ठीक है। जैसे वनारोपण होता है, भूमि जो है उद्धार होता है, रासायनिक कीटनाशक होते हैं और केमिकल पेस्टिसाइड जिसको बोलते हैं, ठीक है। Reclamation, regulated use of chemical pesticide and fertilizers and checks on overgrazing are some of the common method use to conserve land. यानी कि वनारोपण है, रासायनिक कीटनाशकों का और उर्वरकों का विनियमित उपयोग, अतिचरण यानी कि पशुओं को ज़्यादा चराना आदि भूमि संरक्षण के लिए कुछ सामान्य तरीके हैं, ठीक है। आगे देखिए इसमें, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। आगे देखिए सोइल। सोइल मीन्स क्या होता है, मृदा होता है जिसको मिट्टी बोलते हैं। The thin layer of grainy substance, ये देखिए मिट्टी की लेयर्स के बारे में दिखाया गया। The thin layer of grainy substance covering the surface of the earth is called soil. It is closely linked to land. Landforms determine the types of soil. Soil is made up of organic matters, minerals and weathered rocks found on earth. This happen through the process of weathering. The right mix of minerals and organic matters makes the soil fertile. यानी कि यहाँ पर क्या बताया कि ये जो है इसकी लेयर्स बता रखी मृदा परिच्छेदिका जिसको बोलते हैं सोइल प्रोफाइल्स, यानी कि जो मृदा के जो पृष्ठ पर दानेदार कणों के जो आवरण की पतली परत होती है वह मृदा कहलाती है, ठीक है। और ये भूमि से निकटता से जुड़ी होती है और स्थल रूप मृदा के प्रकार को निर्धारित करता है कि किस प्रकार से उसका प्रकार है, स्थल रूप से पता चलता है। मृदा का निर्माण चट्टानों से प्राप्त खनिजों और जैव पदार्थों द्वारा तथा भूमि पर पाए जाने वाले खनिजों से होता है, ठीक है। और क्या होता है कि जो अपक्षय की क्रिया हो, प्रक्रिया होती है उसके माध्यम से बनती है ये, जैसे चट्टानों का घिस घिस करके टूटना, तो इस तरह से मिट्टी बनती है। खनिजों और जैव पदार्थों का सही मिश्रण मृदा का उपजाऊ बनाता है, ठीक है। ये वेदर्ड रॉक्स मटेरियल्स है, sub soils with sand and silt and clay, top soils and humus and vegetations, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, ये अलग अलग लेयर्स दिखाई हुई हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं कि humus soil with humus and vegetations, यानी कि ह्यूमस और वनस्पति के साथ ऊपरी मृदा, sub soil with sand silt and clay, यानी कि बालू गाद और क्ले के साथ मृदा, उपमृदा, वेदर्ड रॉक मटेरियल्स यानी कि अपक्षयित चट्टानी पदार्थ, और पेरेंट्स रॉक यानी कि जनक चट्टानी, ठीक है। चलिए आगे देखिए, factor of soil formations. Factor of soil formations यानी कि फैक्टर्स ऑफ सॉइल फॉर्मेशन का मतलब यहाँ पे क्या है कि जो मृदा निर्माण के कारक क्या क्या हैं, इसमें हम पढ़ेंगे कि the major factors of soil formations are the nature of parents rocks and climatic climatic factors. Other factors are the topographic roles of organic materials and times taken for the composition of soil formations. All these differ from place to place. यानी कि मृदा निर्माण के जो मुख्य कारक हैं वो कौन कौन से हैं? जनक शैल का स्वरूप और जलवायु कारक हैं, ठीक है। पेरेंट्स पेरेंट्स रॉक्स को बोलते हैं जनक शैल, ठीक है। क्लाइमेटिक फैक्टर्स यानी कि जलवायु जो कारक हैं। मृदा निर्माण के अन्य कारक जो है स्थलाकृति है, ठीक है, topography, role of organic materials and times taken for the composition of soil formation, यानी कि स्थलाकृति है, जैव पदार्थों की भूमिका और मृदा निर्माण के संगठन में लगा समय है। All these differ from place to place, और ये अलग अलग स्थानों में भिन्न भिन्न हैं। अब ये सोइल देखिए, ये सोइल है, ये पेरेंट्स रॉक है, ये climate, time, relief, flora fauna and micro organisms, ठीक है। तो इसमें देखिए कि जो पेरेंट्स रॉक्स है उसको बोलते हैं जनक सेल। ये जनक सेल रंग, गठन, रासायनिक गुणधर्म, खनिज मात्रा और जो है पारंगत को निर्धारित करती है, कंटेंट परमिबिलिटी जिसको बोलते हैं उसको निर्धारित करती है। क्लाइमेट क्या होती है कि इसमें तापमान होता है, वर्षा अपक्षय होता है, ह्यूमस निर्माण की दर को भी प्रभावित करता है। टाइम्स है तो इस समय जो मृदा प्रच्छेदिका है यानी कि जो सोइल प्रोफाइल है उसको, उसकी मोटाई को निश्चित करता है, ठीक है। और यहाँ पर फ्लोरा फाना और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स यानी कि वनस्पति जात, प्राणीजात और सूक्ष्म जीव ह्यूमस निर्माण की दर को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट ये हमारा जो रिलीफ है, रिलीफ में देखिए उच्चावच अल्टीट्यूड एंड तुंग, इसमें स्लोप और डिटरमाइन एक्यूमुलेशन ऑफ सोइल्स यानी कि उच्चावच तुंगता और ढाल, स्लोप और डिटरमाइन एक्यूमुलेशन ऑफ सोइल्स यानी कि मृदा के संचय को निर्धारित करती हैं, ठीक है। आगे देखिए degradation of soils and conservation measures, इसमें क्या बताया है कि मृदा का जो है निम्नीकरण और संरक्षण के उपाय। Soil erosion and depletions are the major threats to soil as a resource. Both human and natural resources, natural factors can lead to degradation of soils. Factors which lead to soils degradations are deforestation, overgrazing, overuse of chemical fertilizers or pesticides, rain wash, landslides and floods. Some methods of soil conservation are, यानी कि सोइल इरोजन यानी कि मृदा अपरदन और मृदा संसाधन के लिए दो, मृदा अपरदन और डेप्लीशन यानी कि मृदा का क्षय होना, ये जो दो मुख्य खतरे हैं मृदा संसाधन के लिए, ठीक है। यानी कि मानव और प्राकृतिक दोनों ही कारकों से, मानवीय और प्राकृतिक दोनों कारकों से क्या होता है कि जो मृदा का निम्नीकरण होता है। मृदा का निम्नीकरण में सहायक कौन कौन से कारक हैं, जैसे वन उन्मूलन है, अतिचारण है, रासायनिक उर्वरक हैं, कीटनाशकों का बहुत ज़्यादा प्रयोग है, वर्षा दोहन होता है, लैंडस्लाइड्स यानी कि भूस्खलन और फ्लड्स यानी कि बाढ़ हैं, ठीक है। अब ये जो सब methods of soil conservation are क्या है कि मृदा संरक्षण की कुछ विधियां निम्न प्रकार से दी गई है। एक मल्चिंग है। मल्चिंग क्या होता है? मल्चिंग मतलब मल्च बनाना, ठीक है। The bare ground between plants is covered with a layer of organic matters like straw. It helps to retain soil moistures. पौधों के बीच जो अनावृत भूमि है जैव पदार्थ जैसे प्रवाल से ढक दी जाती है। पौधों के बीच जो अनावृत भूमि जैव पदार्थ जैसे प्रवाल से ढक दी जाती है, ठीक है, इसे मृदा की आर्द्रता रुकी रहती है। आगे देखिए सेकंड है कॉन्टूर बैरियर्स। कॉन्टूर बैरियर्स का क्या मतलब होता है कि समुच्च रेखीय रोधिकाएँ। समुच्च रेखीय रोधिकाएँ क्या होती हैं कि समुच्च रेखीय stone grass soils are used to build barriers along contours. Trenches are made in front of the barriers to collect waters. यानी कि समुच्च रेखाओं पर रोधिकाएँ बनाने के लिए क्या किया जाता है, पत्थरों, घास, मृदा का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और रोधिकाओं के सामने जो है जल एकत्रित करने के लिए खाइयाँ बनाई जाती हैं। नेक्स्ट हमारा रॉक डैम। रॉक डैम क्या होता है? ये होता है कि चट्टान बांध। Rocks are piled up to slow down the flow of water. This prevents gullies and further soil losses. यानी कि जल के प्रवाह को कम करने के लिए बनाए जाते हैं और नलियों की रक्षा करती हैं, नालियों की ये रक्षा करती हैं, ठीक है, gullies and further soil loss और मृदा क्षति को रोकते हैं। आगे देखिए इसमें ये जो मैंने बताया था कंटूर प्लोइंग, समुच्च रेखीय जुताई, ये समुच्च रेखीय जुताई है और ये टेरेस फार्मिंग है, ठीक है। किस तरह से पहाड़ों पे ऐसे ये लाइनिंग लाइनिंग में बनाती हैं ऐसे, ठीक है, ऊंचाइयों पे खेती करती हैं। टेरेस फार्मिंग ये है terrace farming. Terrace farming, these are made on the steep slopes so that flat surface are available to grow crops. They can reduce surface runoff and soil erosions. यानी कि इसमें क्या बताया गया है कि वेदिका फार्म जो है ये जो समतल सोपान में और वेदिका तीव्र या फिर वेदिका तीव्र ढालों पर भी बनाई जाती हैं, ठीक है। सपाट जगह होती है समतल और फसल उगाने के लिए भी ये उपलब्ध हो जाए इसके लिए इसका निर्माण किया जाता है। और पृष्ठीय प्रवाह होता है, मृदा अपरदन कम होता है, इसके लिए टेरेस फार्मिंग की जाती है। आगे देखिए इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग का मतलब क्या होता है कि बीज की फसल उगाना। इंटरक्रॉपिंग का मतलब क्या होता है कि बीज की फसल उगाना, यानी कि different crops are grown in alternate rows and are sown at different times to protect the soil from rain wash. यानी कि वर्षा दोहन से क्या होता है कि मृदा को सुरक्षित रखने के लिए अलग-अलग समय पर अलग-अलग फसलें एकांतर कतारों में उगाई जाती हैं।
ठीक है, ये रक्षक मेखलाएं होती है, शेल्टर बेल्ट जिसको बोलती है, देखिए ये बता रखी है। ठीक है, अब कंटूर प्लोइंग क्या होती है? कंटूर प्लोइंग क्या होती है कि भाई कंटूर प्लोइंग होती है कि समोच्च रेखीय जुताई, समोच्च रेखीय जुताई ploughing parallel to the contours of a hill slopes to form a natural barriers for water to flow down the slope. ठीक है, यहाँ पर क्या होता है कि पहाड़ी ढाल पर समोच्च रेखाओं के समानांतर जुताई की जाती है, ढाल से नीचे बहते जल के लिए एक प्राकृतिक अवरोध का काम करती है। ठीक है, आगे देखिए इसमें शेल्टर बेल्ट, शेल्टर बेल्ट्स क्या होती है, देखो आप शेल्टर बेल्ट्स, शेल्टर बेल्ट्स इनको बोला जाता है, इनको बोलती हैं रक्षक मेखलाएं। In the coastal and dry regions, rows of trees are planted to check the wind's movements to protect soil covers. तटीय प्रदेशों और शुष्क प्रदेशों में पवन गति रोकने के लिए वृक्षों को कतार में लगाए जाते हैं, ठीक है, ताकि मृदा आवरण से इसको बचाया जा सके। ओके, आगे देखिए वाटर के बारे में जानेंगे, जल क्या है। Water is a vital renewable natural resources, यानी कि ये नवीकरण संसाधन है। Three fourth of the water surface is covered with water. इसमें क्या बताया है, <clears throat> There is therefore appropriately called the water planet. It was in the primitive oceans that life begins almost 3.5 billion years back. Even today, the ocean covers two-thirds of the Earth's surface and support a rich variety of plants and animals' lives. The ocean water is, however, saline and not fit for human consumption. Fresh water accounts for only about 2.7%. Nearly 70% of this occurs as ice sheets and glaciers in Antarctica, Greenland and mountain regions. Due to their locations, they are inaccessible. Only 1% of the fresh water is available and fit for human use. It is found as ground, groundwater, as surface water in rivers and lakes, as water vapors in the atmosphere. देखिए इसमें क्या बताया कि जल बहुत ही महत्वपूर्ण और नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है, जो भूपृष्ठ पर देखा जाए तो तीन चौथाई भाग जल से ढका है और इसे जलीय जलीय ग्रह कहा जाता है। अर्थ को क्या कहा जाता है? जलीय ग्रह कहा जाता है। लगभग तीन दशमलव पाँच अरब जो है वर्ष पहले जीवन आदि महासागरों में ही प्रारंभ हुआ था, ठीक है। और आज भी महासागर जो है पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भाग से मतलब भाग को ढके हुए हैं, दो तिहाई भाग को ढक ढक कर रखा है उन्होंने। और यहाँ पर विभिन्न प्रकार के पौधों और जंतुओं को मदद करती हैं। महासागरों का जल कैसा होता है? लवणीय होता है और मानवीय उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं होता क्योंकि इसमें लवण होता है। अलवण जल केवल कितना होता है? 2.4% होता है। अलवण जल कितना होता है? 2.4% होता है, ठीक है। इसका लगभग 70% जो है वो कहाँ मिलता है? बर्फ़ की चादर और हिमानियों के रूप में इन एंटार्क्टिका, ग्रीनलैंड और जो है पर्वतीय प्रदेशों में पाया जाता है। ठीक है, अपनी स्थिति के कारण क्या होता है कि ये मनुष्य की पहुंच से बाहर है और क्योंकि ये ऐसी जगह पर मिल रहा है तो मनुष्य नहीं पहुंच सकता है। केवल एक प्रतिशत अलवण जल उपलब्ध है, वह मानव उपभोग के लिए उपयुक्त है। ये भौम जल नदियों झीलों में पृष्ठ जल के, ये जो आ, मतलब कि भौम जल है, भौम जल मतलब क्या होता है, अंडरग्राउंड वाटर, नदियों और झीलों में पृष्ठीय जल के रूप में और वायुमंडल में जलवाष्प के रूप में पाया जाता है। Fresh water is therefore the most precious substance on earth. Water can neither be added nor subtracted from the earth. Its total volume remains constant. Its abundance only seems to vary because it is in constant motions, recycling through the oceans, the air, the land and the back again through the process of evaporation, precipitations and runoff. This is, uh, this as you already know is referred to as the water cycle. यानी कि यहाँ पे क्या बताया कि फ्रेश वाटर यानी कि अलवणीय जल जो है पृथ्वी का सबसे अधिक मूल्यवान पदार्थ है। जब पृथ्वी पर जल न बढ़ेगा तो क्या होगा, न जल को न बढ़ाया जाए जा सकता है और नहीं घटाया जा सकता है। ठीक है, इसकी मात्रा स्थिर रहती है क्योंकि ये वाष्पीकरण, वर्षण और वा, की प्रक्रिया द्वारा क्या होता है कि महासागरों, वायु, भूमि और जो महासागरों में चक्रण के द्वारा क्या होता है कि गतिशील रहता है। जैसे हमने वाटर साइकिल पढ़ी थी ना, वैसे ही तो क्या होता है कि इसे हम जल चक्र कहते हैं। ठीक है, वाटर साइकिल कहते हैं। Human use huge amount of water not only for drinking and washing but also in the process of productions. Water for agriculture industry, generating generating electricity through reservoir of dams are the other usage. Increasing populations, rising demands for food and cash crops, increasing urbanizations and rising standards of living are the major factors leading to the shortage in supply of fresh water, either due to drying up of water sources or water pollutions. यानी कि जो क्या बताया इसमें कि मनुष्य जल की बड़ी मात्रा का उपयोग न केवल पीने के लिए या कपड़े धोने के लिए ही करता है, वरना क्या करता है, उत्पादन प्रक्रिया में भी इसका उपयोग करता है। जल कृषि उद्योगों और बांधों के जलाशयों के माध्यम से भी विद्युत उत्पादन करने में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और जल के स्रोत जो हैं, सोर्सेस हैं, कि उसके सूखने या जल के प्रदूषण के कारण भी जो अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी हो जाती है और इसका मुख्य कारक है बढ़ती जनसंख्या। ठीक है, भोजन और नकदी फसलों की बढ़ती मांग, ठीक है, बढ़ता नगरीकरण और जो बेहतर होता जीवन स्तर। आगे देखिए इसमें प्रॉब्लम्स ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी यानी कि जल उपलब्धता की समस्याएं। क्या क्या समस्याएं यहाँ पर। There is a scarcity of water in many regions of the world. Most of Africa, West Asia, South Asia, part of Western USA, Northwest Mexico, part of South America and entire Australia are face, facing shortage in fresh water supply. Countries located in climatic zones most susceptible to drought face great problems of water scarcity. Thus, water shortage may be a consequence of variations in seasonal or annual precipitations, or the scarcity is caused by over-exploitations and contaminations of water resources, water sources. ठीक है, वाटर सोर्सेज। देखिए जल उपलब्धता की जो समस्याएं हैं, विश्व में कई प्रदेशों में जल की कमी कमी है। अफ्रीका में, पश्चिम एशिया में, दक्षिण एशिया में, पश्चिम संयुक्त राज्य अमेरिका के भाग, उत्तर पश्चिम मैक्सिको में, दक्षिण अमेरिका के भाग और संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया में जो अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी का सामना कर रहे हैं। ठीक है, ये देश जो हैं ऐसे जलवायु प्रदेशों में स्थित हैं जहाँ पर अक्सर सूखा पड़ता है, इनमें जल के, जल की बहुत कमी होती है, बहुत ये समस्या बनी रहती है। यहाँ पर जल का अभाव होने से क्या होता है कि मौसमी और वार्षिक वर्षण में विविधता के परिणाम स्वरूप क्या होता है कि अति उपयोग और जल स्रोतों के संदूषण के कारण भी जल का अभाव हो सकता है। कंटामिनेशन, संदूषण, ठीक है, ज़्यादा उसका एक्सप्लॉयटेशन करती हैं, इसके कारण भी कमी हो सकती है। कंजर्वेशन ऑफ Water Resources, जल संसाधनों का संरक्षण क्या पढ़, इसके बारे में पढ़ेंगे हम कि आज आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, यहाँ पे नहीं हुआ है तो दोबारा से आप वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है, तो आपको क्लियर हो जाएगा। जल कंजर्वेशन ऑफ Water Resources में access to clean and adequate water source is a major problem facing the world today. Step to have be have taken conserve this dwindling resource. Even though water is renewable resources, its overuse and pollution make it unfit for use. Discharge of untreated or partially treated sewage, agriculture chemicals and industries effluents in effluents in water bodies are major contaminants. They pollute water with nitrates, metal and pesticides. यानी कि आज के विश्व की जब बात करें तो शुद्ध और पर्याप्त जल स्रोतों तक पहुंचना बहुत ही बड़ी समस्या बन गई है। और ये जो है संसाधनों के संरक्षण के लिए कदम, जो, जो ये संसाधन खत्म हो रहे हैं उनके संरक्षण के लिए हमें कदम उठाने चाहिए, ठीक है। और जल एक क्या है, नवीकरणीय संसाधन है, इसका ज़्यादा प्रयोग करेंगे और प्रदूषण से इसको ख़राब करेंगे तो योग के लिए सही नहीं रहेगा, ठीक है। आंशिक रूप से शोधित वाहित मल, कृषि रसायन का विसर्जन, जल और उद्योगों का जो है बाहरी स्राव जो जल में मिला देते हैं, ठीक है। और इसमें नाइट्रेट धातुएं होती है, पीड़कनाशी जल को प्रदूषित कर देती हैं। और इसमें क्या होता है कि जो रसायन होते हैं अजैव निम्नीकरणीय होने के कारण क्या होता है कि जल द्वारा मानव शरीर में पहुंच जाते हैं। और इन्हीं को क्या बोलते हैं, इन्हीं प्रदूषकों को जल निकायों में छोड़ने से जो बाहर की तरफ जो पूर्व बहिस्त्राव होता था ना, जो बाहर निकलता था, उससे क्या होता है, उपयुक्त विधि से शोधित करके जल प्रदूषित नियंत्रण, प्रदूषण नियंत्रित किया जा सकता है, ठीक है। They pollute water with nitrates, metals and pesticides. आगे देखिए इसमें Forest and other vegetations cover slow the surface runoff and replenish underground water. Water harvesting is another method to save surface runoff. Water is used for irrigating fields. The canals should be proper, properly lined to minimize losses by water seepage. Sprinklers effective irrigates the area by checking water losses through seepage and evaporations. In dry regions with high rate of evaporations, drip of or trickle irrigation is very useful. The valuable water resources can therefore be conserved By adopting these means of conservations, यानी कि वन और जो अन्य वनस्पति हैं ये इनका आवरण धरातलीय प्रवाह को मंद करता है, ठीक है, और भूमिगत जल को पुनः पूरित करते हैं और जल जो संग्रहण है पृष्ठीय प्रवाह को भी बचाने की दूसरी विधि है, ठीक है। That's all for today, thank you.